नमस्कार, मैं हूं आफ्ताब आलम और आप देख रहे हैं LR News 24x7, साहस दिखाने के सच। और हम बताना चाहेंगे कि बिहार की राजधानी पटना में हमेशा Taj Pratap yadav हर रोज की तरह आज भी जनता दरबार पहुंचे। उस वक्त वो भावुक हो उठे जब राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के लिए एक बुजुर्ग आदमी किडनी लेकर पहुंचे अपने दान करने के लिए। उन्होंने कहा कि अपनी किडनी हम लालू प्रसाद यादव को देना चाहते हैं, काफ़ी परेशान हैं, लेकिन जो एक आदमी परेशान है, गरीबों का मसीहा, वो है लालू प्रसाद यादव, जो फिलहाल रांची के रिम्स में भर्ती हैं। साफ तौर पर उन्होंने कहा कि हम लालू प्रसाद के लिए जिंदा हैं, उन्हें किडनी देना चाहते हैं। और वो Taj Pratap yadav यानी उनके पुत्र डीएसएस के मुख्य संरक्षक और बिहार सरकार के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री के जनता दरबार में जब पहुंचे तो Taj Pratap yadav खुद भावुक हो उठे और उन्हें शॉल देकर सम्मानित किया। बुजुर्ग की आंखें और ज़्यादा भरा, भरा, भर गई। हम खासतौर पे हमारे स्टूडियो में खुद Taj Pratap yadav अभी हम पहुंचे हैं, उनसे जानने की, समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर जनता दरबार में जब वो बुजुर्ग पहुंचे तो क्या हुआ। सबसे पहले सर आपका आर न्यूज़ में स्वागत है।
जी।
आज जनता दरबार में जब वो बुजुर्ग पहुंचे, लालू जी के लिए किडनी दान करने की जो बात उन्होंने की, क्या लगा उस वक्त आप?
नहीं, रोज़ दिन हम जनता दरबार प्रतिदिन हम लगाने का काम करते हैं आरजेडी दफ्तर में, पार्टी कार्यालय में, और बहुत तरीके का हम समस्या सुन ही रहे थे। तो उसी दौरान एक बुज़ुर्ग आ गए और वो लेटर दिए हुए थे, उस पर लिखा हुआ था कि वो और उनकी पत्नी अपना किडनी वो डोनेट करना चाहते हैं आदरणीय श्री लालू प्रसाद यादव जी को। तो ये मुझे सुन करके बड़ा वो शॉकिंग टाइप से ये लगा और जैसे लगा कि ये मतलब क्या हो गया, हो रहा है ये। तो जिस तरीके से, क्योंकि वो नेता हैं, जनप्रतिनिधि हैं, आम लोगों के जिस तरीके से वो पिता के रूप में कहिए या अपना बेटा के रूप में कहिए या भाई के रूप में कहिए या मित्र के रूप में कहिए, जिस तरीके से सेवा सेवा वो कर रहे हैं और पूरे समाज को जिस तरीके से वो देखने का काम कर रहे हैं, तो और पुराने लीडर रह चुके हैं वो, बहुत सारा उन्होंने संघर्ष किया है अपने जीवन काल में और बहुत तरीके का चीज़ वो चीज़ अपने जीवन काल में देखने का काम किया है। और आज भी सामाजिक न्याय के जो पुरोधा कहें आदरणीय श्री लालू प्रसाद यादव जी, और गरीबों को लेकर के हमेशा चलने का काम करते हैं। तो उनके जो फॉलोवर्स हैं तो पूरे वर्ल्ड में उनके फॉलोवर्स हैं। तो एक बुज़ुर्ग आए और वो इस तरीके का बोले कि वो किडनी अपना डोनेट करना चाहते हैं। तो मैं मैंने उनको शॉल से सम्मानित किया और उनको माला भी पहनाया और उनका आशीर्वाद भी लिया।
आपने उन्हें सम्मानित किया, उस वक्त आपको कैसा लगा सर?
तो उस वक्त मुझे बड़ा शॉकिंग लगा, सुन करके बड़ा दया आ गया, मैं भावुक हो गया, मेरे आंखें नम सी हो गई थी। तो मैं वो देखा, वो दृश्य मैंने अपने जीवन काल में पहली बार मैं देखने का काम किया, तो बड़ा भावुक पल था वो।
हम्म।
तो अब जो है कि आगे इस तरह का, इसलिए कि कभी कोई उनके नाम पे बल्ब बांटता है, कोई उनके नाम पे खून डोनेट, ब्लड डोनेट करता है, कोई किडनी डोनेट करने का सवाल लेकर आ गया, तो आ, आगे जो लोगों की जो मैंने सोच है उस पर क्या कहना चाहिए?
नहीं, आगे जो लोगों की सोच है, और देख लीजिए कि समय अनुसार पॉलिटिक्स में भी राज जो होता है, राजनीति में भी परिवर्तन आ रहा है। यूथ आ रहे हैं, यंग पॉलिटिशियंस आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं देखिए जो इनके फॉलोअर्स, जो पुराने फॉलोअर्स जितने लोग हैं, और नए यूथ में भी बहुत सारा लोग जो है, लड़का लोग है, तमाम लोग, महिलाएं हैं, तमाम लोग इनका आदरणीय श्री लालू प्रसाद यादव जी का स्पीच को सुनने का काम करता बहुत गौर से, क्योंकि ज़मीन से जुड़ा हुआ ये सवाल उठाने का काम करते हैं। ज़मीन से जो जुड़ा हुआ सवाल होता है, गरीबों को अधिकार दिलाना, हक दिलाना, तो इस रोजी रोटी का चर्चा बात करना देना, तो इन्होंने अपने जीवन काल में और इन्होंने बहुत सारा संघर्ष किया है और गरीबों के लिए किया है, इसलिए आज गरीब इतना इनके साथ है।
आपका भी अंदाज वही रहा लालू प्रसाद यादव जिस तरीके से करते।
नहीं, अंदाज तो नहीं रहा है, लेकिन हम पूरी तरीके से कोशिश करते हैं कि आदरणीय श्री लालू प्रसाद यादव जी को हम अपना गुरु मानते हैं और हमारे पिता तो हैं ही, तो मेरी पूरी पहल रहती है और मेरी पूरी कोशिश रहती है कि हम इनके तरह बन सकें।
दरबार में जितने लोग आ रहे हैं लगभग बहुत सारे उम्मीदें लेकर के आए हैं, बहुत से लोगों का काम भी हो रहा है, बेहद खुशी है। आप इसको किस नज़रिए से देखते हैं?
हम इसको अब, अब जिस तरीके से आदरणीय श्री लालू प्रसाद यादव जी अपने परिवार की तरह देखने का काम करते थे और जनता का रात दिन उनका मसला सुन करके और उसका निदान करने का काम करते थे, हम भी उसी तरीके से पूरी तरीके से कोशिश करते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा जनता का निदान कर सकें।
कल आप जननायक कर्पूरी ठाकुर का जयंती है, उसमें आपने साफ कर दिया कि यहाँ दरबार जैसे लगता लगता रहेगा, उसके बाद ही शामिल होंगे उस प्रोग्राम में।
हाँ, हमने आज बोला है, क्योंकि पूर्वे जी प्रदेश अध्यक्ष वो आए थे और बोले थे कि कल जनता दरबार स्थगित कर देने के लिए, लेकिन हमने साफ तौर पे हमने मना कर दिया कि जनता दरबार जो हमारा रेगुलर जो चलता है वो हमेशा चलेगा, क्योंकि कर्पूरी ठाकुर भी यही चाहते थे कि तमाम पूरे समाज को और जनता को सबसे पहले आगे लेकर के जो जनता का जो मसला है उसको सुनने का काम करो, क्योंकि वो भी अपने जीवन काल में वही करते थे, तो क्यों ना कर्पूरी ठाकुर जी की जयंती भी कुछ नया हम करने का काम करें, जो उनके विचार हो उसको और फैलाने का काम करें। यह हमारी सोच है।
शुक्रिया बातचीत करने के लिए आपका। तेज प्रताप जी, Tejpratap yadav साफ कर रहे हैं कि देखा आपने कि जिस तरीके से जनता दरबार लगाते हैं, इनका साफ तौर पे कहना है कि लगातार जनता दरबार लगना जारी रहेगा।
आपको।
लेकिन आज जो दृश्य नजर आया, जो चेहरा नजर आया, जो मासूमियत नजर आई, जो परेशानी नजर आई, हमने भी देखा और आपने भी देखा। जनता दरबार में जब एक आदमी पहुंचता है कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की अपनी किडनी हम देंगे, तो उनके पुत्र Tejpratap yadav भी भावुक उठे। सभी लोग सोचने पर मजबूर हो गए कि आखिर लालू प्रसाद यादव में ऐसी क्या शक्ति है जो उनके विचार, उनके विचारधारा और सिद्धांत पर लोग चल रहे हैं और उन्हें मानने को बेचैन है। सही बात है, कहीं ना कहीं गरीबों के मसीहा, अकलियतों के मसीहा लालू प्रसाद यादव जरूर हैं और नेता के साथ साथ विचार और सिद्धांत भी हैं। कैमरा पर्सन संजीव आर्या के साथ आफ्ताब आलम, LR News 24 Patna. और हम कहेंगे कि हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो जल्द से जल्द कीजिए। सच्चाई और सच की ताकत को लेकर हम आपके साथ खबरों को लेकर दिन रात हाजिर हैं।